हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है GIG Wasim channel में। और दोस्तों आज इस वीडियो में हम Poco F1 versus Redmi Note 9 Pro करेंगे, यानी कि 720G versus Snapdragon 845। तो गाइस देखते रहिएगा वीडियो को लास्ट तक। और वैसे हमने Poco M2 का भी unboxing कर दिया है, जो कि काफ़ी हद तक Poco F1 जैसा दिखता है। तो इसका भी वीडियो देख सकते हैं आप, 6 GB RAM के साथ में आता है, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी देगा। तो गाइस ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस ये देख सकते हैं हमारे दोनों फ़ोन्स यहाँ पे दोनों को हमने सेम वाईफाई से कनेक्ट कर दिया है। और गाइस यहाँ पे रिसेंट से आप देखेंगे कि सभी ऐप्स को हमने रिमूव कर दिया है। तो गाइस सबसे पहले हम रिबूट टेस्ट करेंगे। और यहाँ पे गाइस आप फ़ोन भी देख सकते हैं, यहाँ से कोई मतलब झूठा आपको नहीं लगेगा। तो गाइस यहाँ पे फ़ोन देख लिया, अब यहाँ से सिंपली रिबूट टेस्ट को हम स्टार्ट करते हैं। अब देखते हैं गाइस पहले कौन ओपन करता है यहाँ पे। तो गाइस वीडियो अच्छी लग रही हो तो ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। गाइस यहाँ पे देखेंगे पहले Redmi में लोगो आ गया, फिर Poco में आया, तो लेट हुआ Poco में, बट देखते हैं ओपन कौन करता है एक्चुअली में। तो गाइस यहाँ पे MIUI का लोगो आ गया, Poco F1 lead बना रहा है धीरे धीरे। तो गाइस देखते हैं अब क्या होता है। यहाँ पे Redmi 9 Prime में भी आ चुका है MIUI का लोगो, और फाइनली यहाँ पे Poco F1 बन गया विनर। काफ़ी फास्ट गाइस ओपन करता है Poco F1। तो यहाँ पे इसका प्रोसेसर का अंदाज़ा लगता है गाइस पुराना हो चुका है, बट अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। और यहाँ पे गाइस ये सारे ऐप्स का हम टेस्टिंग करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ से। सबसे पहले गैलरी पे। तो गाइस यहाँ पे देखेंगे गैलरी में क्लियरली विनर हो जाता है Poco F1। अब दोस्तों यहाँ से ओपन करते हैं MI drop को। तो गाइस यहाँ पे भी देखेंगे आपकी Poco F1 clearly winner हो गया गाइस, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। यहाँ से स्नैपट्यूब को ओपन करते हैं और गाइस यहाँ पे देखेंगे कि Redmi Note 9 Pro winner हो जाता है। तो थोड़ा सा मतलब अच्छा काम किया। अब यहाँ से आगे चलते हैं और ओपन करते हैं हम फ्लिपकार्ट को। तो गाइस यहाँ पे फ्लिपकार्ट में देख सकते हैं क्लियरली कि Poco F1 ही विनर हुआ, थोड़ा सा पहले मतलब लोड कर दिया Redmi Note 9 Pro से। तो गाइस अब चलते हैं नेक्स्ट ऐप की तरफ, वो है क्रोम। तो यहाँ से क्रोम पे हम क्लिक करते हैं सिंपली। तो गाइस देखते हैं इसमें कौन विनर होता है। और यहाँ पे भी देख सकते हैं गाइस क्लियरली विनर हो जाता है Poco F1। तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है गाइस Snapdragon 845, जबकि 10 nm पे ये बेस्ड है। और दोस्तों यहाँ से अब ओपन करते हैं YouTube को। और गाइस यहाँ पे देखेंगे काफ़ी हद तक सेम है, काफ़ी क्लोज थे, बट थोड़ा सा मुझे फास्ट लगा Poco F1, but बहुत ही क्लोज थे, कोई डिफरेंस देखने को उतना ज़्यादा नहीं मिला। अब दोस्तों यहाँ से ओपन करते हैं हम प्ले स्टोर को। और गाइस यहाँ पे भी देख सकते हैं क्लियरली कि प्ले स्टोर में Poco F1 winner हो जाता है गाइस। सच में ये 720G 7 nm पे है और स्नैपड्रैगन 845 10 nm पे, फिर भी अंतर इतना देखने को मिलता है। यहाँ पे म्यूज़िक वाले ऐप में भी आप देख सकते हैं कि poco F1 ही विनर हुआ। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट ऐप में, वो है हमारा मैसेजिंग ऐप। तो चलिए मैसेजिंग ऐप पे क्लिक करते हैं और देखते हैं कौन विनर होता है। यहाँ पे गाइस देख सकते हैं फिर से poco F1 winner बन जाता है, तो काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है गाइस। और दोस्तों अब चलते हैं नेक्स्ट ऐप की तरफ, वो है मैप्स। और गाइस यहाँ पे देखिए क्या होता है, दोनों एक साथ ओपन हुए, बट यहाँ पे देखेंगे note 9 Pro ने पहले लोड कर दिया। कनेक्टिविटी के मामले में थोड़ा सा फास्ट देखते हुए नज़र आ रहा है Redmi Note 9 Pro। अब दोस्तों यहाँ से ओपन करते हैं मैक्स प्लेयर, और गाइस यहाँ पे देखेंगे MX player में क्लियरली विनर हो जाता है poco F1। तो गाइस क्या कहें, अब यहाँ से ओपन करते हैं गूगल को, और गाइस यहाँ पे देखेंगे गूगल में Redmi Note 9 Pro winner बन गया, जो कि थोड़ा सा मतलब अच्छा लग रहा है गाइस, इतना हारने के बाद भी जीत रहा है ना। अब दोस्तों यहाँ से ओपन करते हैं कैमरे को, और गाइस कैमरा में देखेंगे काफ़ी पहले मतलब मुझे लगा poco F1 winner हो गया। फ्रंट में एक्सचेंज करते हैं, और फ्रंट में एक्सचेंज करने पर गाइस यहाँ पे Redmi Note 9 Pro winner होता है। और दोस्तों अब ओपन करते हैं नोट्स को, तो गाइस यहाँ पे नोट्स में देखेंगे कि poco F1 थोड़ा सा पहले लोड कर दिया Redmi Note 9 Pro से। अब दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट ऐप की तरफ, वो है यहाँ से FM radio. तो इस पर क्लिक करते हैं हम, और गाइस यहाँ पे देखेंगे सेम टाइम में ओपन हुए, बट यहाँ पे FM radio को ऑन कर दिया वायरलेसली poco F1। इसमें वायरलेसली मतलब बिना ईयरफोन के भी आप FM radio का यूज़ कर सकते हैं, ये सही लगा। और दोस्तों यहाँ से ओपन करते हैं हम कैलकुलेटर को, और गाइस यहाँ पे कैलकुलेटर में काफ़ी हद तक सिमिलर थे, यहाँ पे मुझे कोई ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिला। अब दोस्तों ओपन करते हैं सिक्योरिटी ऐप को, और गाइस यहाँ पे क्लियरली विनर हो जाता है Redmi Note 9 Pro। तो ये सारे ऐप्स हो गए। अब चलेंगे गाइस हमारा फाइनल ऐप जो कि है फ्री फायर। तो चलिए इसको भी हम ट्राई कर लेते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमने टैप कर दिया है, अब देखिए क्या होता है, किसमें पहले लोगो आएगा गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा पहले यहाँ पे poco F1 में लोगो आया, उसके जस्ट बाद मतलब पीछे पीछे एकदम चल रहा है Redmi Note 9 Pro। और देखते हैं विनर कौन होता है गाइस। तो यहाँ पे finally guys Redmi Note 9 Pro winner हो गया, जो कि सही लगा गाइस, इसको होना ही चाहिए था। 7 nm पे बेस्ड है और इतना मतलब पुराना प्रोसेसर से टक्कर ले रहा है, तो मैं कहूँगा दोनों ही प्रोसेसर अच्छे हैं। बट गाइस यहाँ पे भी देख सकते हैं, मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, ब्राइटनेस के मामले में थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिलता है Redmi Note 9 Pro। यहाँ पे गाइस मेरा फ़ोन पर्सनल है poco F1, but मैं तारीफ़ उसी की करती हूँ जिससे करता हूँ गाइस, जिसमें सच्चाई हो। तो गाइस यहाँ पे Redmi Note 9 Pro का ब्राइटनेस मुझे ज़्यादा लगा, तो यहाँ पे आपको आउटडोर में भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, आप आराम से प्ले कर सकते हैं। और दोस्तों एक फैक्ट की बात यह है कि बोलते हैं मीडियाटेक का प्रोसेसर अच्छा नहीं होता, बट गाइस यहाँ पे हमने Poco F1 versus Realme 6 test किया था, वहाँ पे क्लियरली विनर होता आता है Realme 6 यानी कि G90T काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया गाइस, हमने टेस्ट किया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर से वो देख सकते हैं, उससे आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि G90T कितना बेहतर प्रोसेसर है और मीडियाटेक अब कितना अच्छा काम कर रहा है गेमिंग के मामले में, गेमिंग प्रोसेसर्स ला रहा है। तो गाइस बहुत ही अच्छा वो भी लगा मुझे, और ये इतना पुराना हो चुका है प्रोसेसर, तो यही मैं कहता हूँ कि अब poco F1 लेने की ज़रूरत नहीं है, इससे भी अच्छे अच्छे प्रोसेसर्स आ चुके हैं मीडियाटेक के, वो आप चूज़ करिए गेमिंग के लिए। तो दोस्तों फिलहाल वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।